दोस्तों जस्ट अभी कुछ देर पहले वेदांता लिमिटेड और टाटा पावर की तरफ से तीन काफी बड़ी न्यूज निकल के आ रही हैं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों पहले टाटा पावर की न्यूज को कवर कर लेते हैं, उसके बाद में हम लोग जो है वेदांता लिमिटेड की बात करेंगे। तो टाटा पावर की तरफ से काफी बड़ी न्यूज निकल के आ रही है। बेसिकली टाटा पावर और टाटा मोटर्स दोनों ही कंपनीज ने यहाँ पे कोलैबोरेट किया है एंड ये दोनों कंपनीज जो है मिल करके एक 9 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट करने जा रही है उत्तराखंड के अंदर। अगर और डिटेल में बताऊं तो यहाँ पे टाटा पावर ने अनाउंस किया है कि यहाँ पे उसकी जो सब्सिडरी कंपनी है Tata power renewable energy limited, उस कंपनी ने ऑलरेडी एक पावर परचेज एग्रीमेंट साइन कर दिया है, जिसके तहत टाटा पावर जो है 9 मेगावाट का ऑन कैंपस सोलर प्रोजेक्ट करने जा रहा है टाटा मोटर्स के साथ में। एंड ये जो प्रोजेक्ट है टाटा मोटर्स की एक फैक्ट्री है उत्तराखंड के अंदर में, पटना नगर के अंदर में, उसी के अंदर में ये जो है कैंपस प्रोजेक्ट किया जाएगा। और साथ ही साथ में बताया जा रहा है ये जो कैंपस बेस्ड सोलर प्रोजेक्ट है ये पूरे स्टेट, पूरे उत्तराखंड के अंदर में अब तक का सबसे बड़ा कैंपस बेस्ड सोलर प्रोजेक्ट होने वाला है। और साथ ही साथ में काफी बड़ी फैसिलिटी बनाई जाएगी एंड दोनों ही कंपनीज को काफी अच्छा फायदा होता हुआ देखने को मिलेगा। और टाटा पावर और टाटा मोटर्स के इसी कोलैबोरेशन की न्यूज की वजह से कल हमें टाटा पावर के स्टॉक्स के अंदर में एक शानदार तेजी भी देखने को मिली थी। तो जरूर से इस न्यूज को फर्दर अपडेटेड रहिएगा इससे, because अगर इसमें कोई भी अच्छा अपडेट आता है तो डेफिनेटली टाटा पावर के स्टॉक्स के अंदर में हमें दोबारा से एक रैली देखने को मिल सकती है। अब आइए टाटा पावर की ही एक अगली न्यूज की बात कर लेते हैं। तो बेसिकली एक काफी बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है या फिर आप कह सकते हो एक ब्रोकरेज फर्म है HSBC global करके। तो इस ब्रोकरेज फर्म ने जो है टाटा पावर के स्टॉक्स के ऊपर में एक सेलिंग रिकमेंडेशन दी है। करंट प्राइस टाटा पावर के स्टॉक्स का अगर आप देखते हो तो 243 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड यहां से एक सेलिंग रिकमेंडेशन दी है और जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 230 रुपीस का दिया है। अब HSBC global ने कोई बड़ा रीजन तो नहीं दिया है कि क्यों वो सेलिंग रिकमेंडेशन दे रहा है, बट हाँ आप कह सकते हो एक तरह से ये ज्यादा बड़ी सेलिंग रिकमेंडेशन तो नहीं है, जस्ट यहां से 10 से 12 रुपए तक का नीचे की तरफ एक डाउन साइड टारगेट जो है HSBC global expect करके चल रहा है। तो जरूर से इस न्यूज अपडेट को भी ध्यान में बनाए रखिएगा। और अगर 230 या 220 तक वापस से टाटा पावर आपको आता हुआ देखने को मिलता है तो थोड़ी बहुत क्वांटिटीज आप वहां पे ऐड कर सकते हो, वो काफी अच्छी रेंज बन जाएगी टाटा पावर के लिए। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं वेदांता लिमिटेड की न्यूज की। तो वेदांता लिमिटेड की तरफ से भी एक काफी बड़ी न्यूज निकल के आ रही है। बेसिकली टोटल में यहाँ पे 5 रिपोर्ट्स पब्लिश हुई हैं, दो एनालिस्ट्स ने यहाँ पे 5 रिपोर्ट्स पब्लिश करी हैं, जिसके अंदर पांचों की पांचों रिपोर्ट्स का अगर आप एवरेज लगाते हो तो यहाँ पे वेदांता का जो लॉन्ग टर्म प्राइस टारगेट है वो 294 रुपीस का निकल के आता है। अभी करंटली 234 रुपीस के ऊपर में वेदांता लिमिटेड का स्टॉक चल रहा है एंड यहाँ से मोटा मोटा 25% का एक अपसाइड व्यू जो है काफी ज्यादा रिपोर्ट्स के अंदर में बताया जा रहा है and on an average 294 rupees तक जो है वेदांता लिमिटेड का स्टॉक हमें आता हुआ देखने को मिल जाएगा। बट एक और चीज का ध्यान रखना, ये लॉन्ग टर्म टारगेट है तो आपका जो व्यू है वो 8 से 10 महीने तक का मिनिमम बना के चलिएगा।
उससे पहले भी हो सकता है टारगेट अचीव हो जाए, बट हाँ सिर्फ वही कैपिटल इन्वेस्ट करिएगा आप जो आप आठ से दस महीने तक होल्ड रख सकते हो, because उससे पहले काफी कम चांसेस रहेंगे कि वेदांता के स्टॉक के अंदर में हमें एक फर्दर मोमेंटम देखने को मिले। अभी काफी टाइम से तो वेदांता का स्टॉक जो है कंसोलिडेट कर रहा है, एक बार अगर रेंज को ब्रेक करता है तो हाँ 294 तक डेफिनेटली एक टारगेट बन सकता है। तो जरूर से इस न्यूज को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रखिएगा, because किसी भी एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की तरफ से न्यूज नहीं आई है। काफी जाने माने बड़े बड़े ब्रोकर्स ने यहाँ पे वेदांता के ऊपर में बाइंग रिकमेंडेशन दी है और साथ ही साथ में सबका मिला करके अगर आप एवरेज निकालते हो तो 294 रुपीस तक का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है वेदांता लिमिटेड के स्टॉक के अंदर में। तो जरूर से इन तीनों अपडेट्स को अपनी नजर में बना के रखिएगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही, यही तीन बड़ी खबर निकल के आ रही थी टाटा पावर और वेदांता लिमिटेड से। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.